नमस्कार जैश्री क्रिश्णु स्वागत है आपका आज की गुडलक में और ग्रहों नक्षित्रों की जानकारी देने के लिए ग्रहों की चालों को समझ कर क्या कुछ आपके जीवा में होने वाला है वो हम आपके समक्ष उपस्तिते मैं हूँ आचारे डॉक्टर विकरमा की कारिकरम है आज क्या कोड़ा सावन का महीना चल रहा है और इस सावन भवान शिव को पसंद करने के लिए अद्बुत पल दायक है पज़रते आप संकल पले का भवान शिव की अनन शद्धा और विश्वास के सब अराधना करें शिव सदा प्रसंद करने वाले हैं समस्त इच्छाएं कूरा करने वाले हैं और दो दिन बाकी है केवल सावन में आज आखरी शनिवार है भवान प्रसंद करने का अपना पूर्ती के लिए शिव की उपासना में कुछ खास बाते हम आपके समक्ष आज उपस्त करेंगे और सितारे क्या कहते हैं आपकी राशी के अनुसार से वो आपको बताएंगे सबसे पहले बात कर ले आज के पंचांकी पंचान के अनुसार शावण शुक्लपक्ष की चंदशी तिती है और आज बेहत खास है गृव जैनती है शनिवार का दिल है गृव जैनती है सत्यवरत है ओडम वरत भी आज भी ओडम महापर्व आज है का जाता है कि भगवान विश्णु के आशिरवात से ब्राजा महावली जो है वो हर वर्ष आते हैं और देखते हैं कि उनकी प्रजा उनको याद कर रहे हैं कि धर्मकारे में संलिप्त है के नहीं है तो आज वह शुव्योग है कि जब आने वाले है तो इसलिए उनके निमित्त खास दोर पे आज पूरे केरर शेत्र में दक्षन भारत के अंदर ब णना हुआ फार्ब नसुमें नोट कर सुम्मधाम लेगा आप महूट कांव लेवे काम मुस्कुल करेंगे औरंभा करेंगे नौब यह सावन न मrecord शनिपार धोगा घ्टावन कि अच्यों मुस्की नВО्ड़यों दो समस्त कश्ट दूर होने के अद्बूत योग बन जाते हैं पूरे वर्ष कल्याण के लिए बड़े शुब योग है तो आज के शुब भूर्त में मनोकामना पूर्ती के लिए एक खास उपाए आपको बताने जा रहा हूं कर दीजिए नारियल को खास तौर पे सूखे हुए न आगे बढ़ने की योग करेंगे जैसे मैंने आपको कहा कि आज शनिवार है और भगवान हनुमान जी की अरादना करने से शरी प्रसंद भी हो जाते हैं और आज शाम को सुर्यास के बाद हनुमान जी कुखा के सामने एक सरसों का तेल का दीपक जलाए और मिट्टी का दीप समस्यां चल रही है तो अनुमान जी का जब और सुंदर्कान का पाठ करने से उन समस्यांगों भी दूर करने में मदभ मलें जिन लोहों के जीवन में अव्शात· मौन श्वात्न के अनुसार से बहुत सारा समस्या चल रही है तो अर्पीत करने आजके o और तोर आपके साहास में अद्वत्रकासे विद्धी के योग वंते हैं हर्मान जी के अरादना से शनी के तमाम प्रकोप दूर हो जाते हैं और यह प्रत्यक्ष है ओम हंग हरुमत है रमाइस मंत्र का नित्यपर्दी जब करें हर्मान चालेसा का पाट करें सकारात्मक एनरजी आपके अंदर बढ़ेगी तो इस पकार से आप छोटे-छोटे उपाये करके अपने जीवन की समस्याओं को दूर कर सकते हैं अब हम बात कर लेते हैं राश्यों के समन में और गोडलक बताते हैं किनके लिए आज का गोडलक कहां से आने वाला है कौन सा उपाय करके मेश ररिक अर्मीन राश्यी वालो के रहा हाल जान लीजे सबसे पहले नमबर है मेश राश्य वालो का मेश राशिवालों, आज कर दिन आपके लिए कुछ शक्ती वर्धक रूप में पस्तित हुआ है, मुझे ऐसा योग दिखाई दिता है आज आपके मन में कोई नए विचार आते दिखाई दे रहे, उनके अनुसार कारे करेंगे, लाप्राप्ति के योग बनेंगे वैपार में कुछ यात्राख होती दिखाई दे रही है, सफलता मिलने के योग बनते दिखाई दे रहे चार अंक आपके लिए शुग है, गुरा और सलेटी देंग आपके लिए शुग रहेगा बवान सस्तनाराण के अरातना करें, उनकी व्रत करें, उनका कठा करें और प्रसाद बाटें, देखेगा समस्यान दूर करने में अध्भुत रूप से लाप्राप्त होगा मां अमे करेंगे कल्याण, व्रकराशी वालों के लिए आज का दिन कैसा है जान लिजे आज कर दिन थोड़ा भागदोर से भड़ा रहता दिखाई दे रहा है, नौकरी के लिए कारिभार का कुछ नया आपको प्रापकुता दिखाई दे रहा है, थोड़ा कारें का प्रेशर बढ़ सकता है आप अकारण ही बिनाकारण के परिशान होते दिखाई दे रहे, सायोगी की मदद मिलेगी, चिंता ना करे, कारे पूरे अवश्य होंगे तीन अंग आपके लिए शुब है, और केसरिया और पीनरंग आपके लिए शुब रहेगा दególग बिजनस में तरक्वी के लिए आज एक बात करने का प्रयास कीजिए, घर में कुछ कबार वबर पढ़ा हो तो उसको हटाने का प्रयास कीजिए और इखटा ना होने ने फर्दर उसको एन्हांस ना करें उसको हटाने का प्रयास कीजे लाब होगा इसी प्रकार से राशियों के समन्द में आगे बात करेंगे पहले बात कर लेते हैं एक वर्टस अफ मेसेज की बागपत से जोतिर चंदेल जी का एक वर्टस मेसेज आया है धन संपन्दा के विद्धी के लिए बरकत के लिए कैसे कारोबार में आगे बढ़ने के यूप बनेगे उसके लिए उपाये जानना चाहते हैं देखे सावन का अंतिन शनिवार है और ऐसे में एक उपाये ज़रू कर लीजे घर के मुख्या को कहिए खासतार पर जो घर में बढ़े विखती हो एक मोती शंक पांच गोंती चक्र और एक तामे का सिक्का लेकर थोड़ा सा नाक के सर को एक लाल कपड़े में बांदे और किसी मंदर में अपने घर के चारोतर से लबट आके या वेवसायस थल में रखकर उसको मंदर में रखाईए और एक नया तुलसी का पेड़ आज की शुवयोग में उसको अपने घर में लगाने का प्रयास करें या वेवसायस में लगाने का प्रयास करें और हर रोज उन कुछ नया काम मिलका दिखाई दे रहा है आपको कुछ नई जिमेदारियां स्वापी जा सकती हैं जिसको लेकर थोड़ा सा आप काफी समय से इच्छुप भी दिखाई दे रहे रोजगार को लेकर जो लोग कारगरत है उनके लिए उत्तम सफल्दा दायक समय दिखाई देता ह कि लोह आएगा तो शनी अप्रसंद हो जाएंगे कश्ट के योग बना देगे करकाशी वालों आपके राशी में क्या कुछ बन रहे हैं योग जान लीजिए आज के दिन आपके लिए कुछ व्यस्ताओं से भरा रहेगा पूरा दिन व्यवसाओं की कामधंदे की उज्जन शुट्र नाराजगी आपको सेहनी पड़सकती है शंतान के स्वास्त की फुड़ी परेशानी के योग दिखाई देता है उपाय करें चिन्ता ना करें लाप्राप्तों का परिशाणी उज्यूक्ती होगी पांच नंबर आक के लिए शुबह हरार फिरोजी रंग भी आपके लिए शुबह दिखाई देता है सुबह सुबह एक उपाय करें दवान सूरे को तामे के लोटे से जल दालें अर्गिदत करें गुड़ डालकर और हो सके तो घुड़ों को चने खिलाने का प्रयास करें दवान सतनाराण का का आगे बढ़ते हैं और वाट्सप मेसेज की बात कर लेते हैं उत्तरपरदेश से बरेली से अभिशेक त्यागी जी का एक मेसेज आया है उनकी कुंड़ी में कालसरफयोग है किसी ने उनको बताया है उसे मुक्ति का साधन जानना चाहते हैं देखिए कुंडी में कालसरफ की निवित्ति के लिए हमाने श्रुट का एक नर्मदेश्वर शिवलिंग अपने घर में स्थापित करें आप लोग बाहर जाके अनेक उपाय करते हैं उससे कुछ नहीं होने वाला क्योंकि कालसरफ प्योग जो होगा वह हमेशा के लिए होगा नर्मदेश्वर शिवलिंग स्थापित करें उनका नित्यपती महामृत्य मंत्र से या बामदेव मंत्र से अभिशेक किया करें और बिल्वपत्र उन्हें नित्यपती चड़ाय कीजिए देखिए का धीरे धीरे इससे आपकी निवित्ति प्राप्त होगी कष्ट दूर होंगे और शिवका रुद्रा वि ना बेस्कास करें मैं आपको अज कुछिम्टम करने जा रहा हूं किस इस प्राभ होता जिन को आप देख के समझ सकते हैं कि कि आपको परिशान करें सुली नशिद् 것도 कॉर्षी कंश्छी का सीओंसी आपको तेरी चिषानी होने लोगे तो और और चचीज़ले चाहर सिंदृ प्रशानी हो रही हो तब भी और यह सब सिम्टम है आपके सूरे आपके अनुकूल नहीं चल रहे हैं नयाय आलय में बिना किसी कारण के आपके विवाद है वह बढ़ते चले जा रहे हैं तो समझ लिए सूरे का उपाए करने की बहुत ज़रूद है यदि आप फसल लगाते है और फिर वो बिराकारण सूख जाती है तो समझ लिजे सूरे आपके शुब नहीं है उनको सीख करने का प्रयास कीजे उनका उपाए करें तेज धूप में जिनको ज़्यादा चलना पड़ता है ज़्यादा खड़ा रहना पड़ता है समझ लिए सूरे उनके अनुकूल नही है आप समझ दीजे कौन से संकेत है वह व्यपारी यदि व्यक्ति खासता और पानी के टंकी में बिना कारण के लीकेज हो जाए नल से पानी खराब होता रहे घर में पानी बरबाद हो रहा है या अचानक घड़ा टूट जाए तो यह सब सब सबस्द्रमा के आपके है चल रहे है लाल रंकी वस्तूर यदि आपको खास तार पर हो जाती है हो जाती है तो वो भी मंगल के अशुब का संकेत है यदि हवन आप करें पूजा आप काट करें दीब जला रखाया अचानक बुझ जाए मिना कारण है मिना हवा के जोके और शुब करते हुए अशुब के संकेत मिन लगे तो समझ दीजे मंगल आपके जीव में अशुब योग बना रहा है शत्रों के संखा में पढ़ती हो जाए दुरगटना बारबात होने तके और श्यारी कश्ट हो तो यह मंगल को शुब करने के संकेत नहीं है परिशानी के य प्रेशनी के योग दे रहे हैं तो उससे पहले कुछ संकेत भी देते हैं अच्चे काम करने के बाद भी आपको अपयश मिले तो समझद ब्रस्पती आपके अनुकुल नहीं है आपके आभूति रिएको रहे हैं तो समझद देनेगा वचन नहीं चुनर हो और बार-बार जुट बोलना पड़ रहा ह। तो समझ दिजे ब्रस्कति आपके ठीक नहीं चल रहे हैं, कईने कई भयाना कष्ट आने वारा है, यदि आप अपने कर्मों को दाइत्मों को सही प्रकार से जम्मिदारी के साथ नेभा नहीं पा रहे हैं, तब भी ब्रस्कति का उपाय करना आपको बेहत जरूरी है, बहुत सा नेगेटिव तरफ जा रहे हैं, यदि व्यक्ति नहाने से खास दूर पर घबराएं, तब टोल करें, तो समझ दिजे शुक्र ठीक नहीं चल रहे हैं, पति-पत्नी के समंद्धों में कुछ तनाव हो, तो समझ दिजे शुक्र की परिशानी के योग बन रहे हैं, हाथ-पैर अंगूटा सुन हो, निश्क्रियों हो, तो समझ दिजे, यदि श्क्रियों के साथ अकारण विबाद हो रहा है, तब भी वो संकेथ है कि शुक्र शुब नहीं है, और शनी को मनाने की कब आवश्चकता है, वैसे तो शनी को मनाएं, सदाशुक्पाई शास्त कहता है, दिन म समझ दिजे किसी अपना दिव्यान व्यक्ति से विवाद हो रहा है, तो समझ दिजे कहीं न कहीं शनी आपको कश्ट देने वाले हैं, मगान का कोई इससा गिर जाए, तब भी शनी समझ दिजे कि शनी आपके शुब नहीं है, लोए से चोट लगे, आघात हो, पालतु हैं, यह आपके संकेत हैं, इनके द्वार आप समझ सकते हैं, कि आपके कौन से ग्रह आपके शुब नहीं चल रहे हैं, तो यह थोड़ी दिन तक इनको उपाय करने के प्रयास करना चाहिए, यह इनके संबंद में उपाय करने के लिए इनके मंत्र हैं, इनके उपाय हम समिश को दिखाई दीती सब्रक्र ह rec recyti चारों तरफ नजब नाये रखने शरुवत है शक्ड्र आपका नुगसान करने की प्रयास करा सकते हैं उसके उपाय करने का फर finger करें आज किसी खास तो पर बूर की यात्रा की तरफ जाते दिखाई दे रहें आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए कोई नई योजना भी बंती दिखाई दे रही है तीन अंग आपके लेशुब है केसरी और पेलरंग आपके लेशुब रहेगा सुवंदित चीजों का में बर्चर का हिस्सा लेता दिखाई दे रहें जन संपर्क का भी आपको लाप रापता होता दिखाई दे रहा है धार्मी काईजिनों से धनवय होगा उससे शुब कर्म होंगे और भविश्य में आपको सही तरफ आगे बढ़ने के योग बढ़ेंगे व्यपार के लिए आ हर्मीद कौर्ची का वो लिखती है कि उनके मस्तिक्ष में कई प्रकार का बूजा बना रहता है प्रेशर में रहती है एक अजीब सी बेचैनी मन में थिताती रहती है कोई उपाय जाना चाहती है देखिए जीवन शैली में परिवर्तन करने का प्रयास किजे विक्रित अहार अशुब अहार मन में इस परकार की अशांगाओं को बढ़ाने का प्रयास करती है अहार शुद्धव मना शुद्धव शरी शुद्धव विचार शुद्धव मना शुद्धव प्राकृतिक जीवन चैली को अपनाने का प्रयास किजे धीरे धीरे परिवर्तन आने का प्रय हो जाएगी और सुबह जल्दी उठकर श्नान करने का प्रयास करें माका अनित्यपती ध्यान करें कल्याण होगा मां का आशिरवाद आपको मिलेगा आगे बढ़ते और बात कर लेते हैं तुला राशी के समन में कि अंकली आज के दिन कैसा है थोड़ी उल्जरों से भरा दिन दिखाई देता है व्यपार के लिए कुछ नया निर्ने लेते दिखाईते रहें तो दिल दिमाग दोनों को बात सुनने का प्रयास किजिगा बैलेंस कि पराशी केरें के लिए दिन कैसा है आपके रोजगार संन शुक्त क कारें में अज कुछ नया व्यविसाय की तलाश में शुक्त नया काम करते दिखाईते रहें आज किसी खास प्रयोजन से आपको लोगों की मदद मिलती दिखाई दे रही है, धन के मामले में आज के दिन उत्तम दिखाई देता है, छे अंक आपके लिए शुब है, पारदार्शी और बुलावी रंग आपके लिए शुब रहे हैं, अन्मान जी का पूजन करने से आपके कश्ट कभ होंगे, तो एक WhatsApp मेसेज और आया है, सपने विज्ञान के समन्ने, उसमने बात करने थे हर्याणा से, सोना जीने से, युद्वीर जी का एक मेसेज आया है, और उन्होंने लिखा है कि उन्होंने सपने में नित्य करते हुए खुद को देखा, और जानना चाहते है अब जाता है, सपने में लेखने अपने आपको नित्य करते हुए देखता है, तो शुब संकेत नहीं है, किसी और को भी नित्य करना देखना शुब नहीं है, धनहानी, अपयश और बदनामी के योग वंते दिखाई दे रहे हैं, इसने साध्वानों का प्रयास के जिने, ब ऐसका संकेत क्या है ठीक है दार्मिक कारें उससे आपको धनके योग भी बनते दिखाई माम्मे करेंगी करलेया दन्दोधाशी वालों के लिए आज कर दिन कैसा है जान लीजे आज लग क्या एटाहां है आज जीवन सा działवी यो दिखाई जोंत जानत रहें, समझने, प्रयास किए शुथ भी ठास कीजिए, क्यों माम्मे करेंगी 색깔र द्रूष्णा के सब्सक्तивает दिखाई दिता है किसी पुराणे हुए रुखेव कार्ये को बनते हुए नज़ा दिखाई दिखाई दिरहें योग बन सकते हैं परिवार को लिगा तुनाव चल रहा है वो स्वाप्ति कि तरफ जा सकता है ठोड़ा प्रयास कर देखें है शुब रंगर केसरी और पीला है आतिक स्थिति को बद्रूट करने के लिए प्राताकाल श्ना नित्यादी कर लवा निसुर्य को लाल पूल डाल कर अर्गे समर्पित करें कर लाड़ होगा अंतिम दो राशी की समंद में बात करेंगे उससे पहले बात कर लेते हैं एक वर्टस अप मैसेज की और वो आया है हमारे पास सुपवल जिले से बिहार से शिवम प्रजापति चिका और उन्होंने वर्टस वैसे लिखा है क्योंकि आखो समंदी परिशारी उनको बहुत दिन स देख पाने में कुछ दिक्कत है और साइट का विजन कुछ परिशानी कर रहा है तो जानना चाहते हो पाए यह प्राण मुद्रा है इसका अभ्यास करने का प्रयास करें देखें धीरे-धीरे नेत्रिंदी तरप्त होने के लिए अदूत प्राप्ति के यह बंते हैं यह मु यह उससे जो आखों में स्ट्रेस होता है मस्कुला वीक्मेस हो जाती मस्कोला स्ट्रेन हो जाता है उसे रिप्रति मिल जाती है और यह बुद्रा करें जिरे-धिरे लाप राप्त होगा साथ-साथ आपको एक तरीका ओभा बता देता हूं आखे धोने का जब भी जोगी है उनको थोड़ा सा रिलाक्स भी देने का प्रयास कीजिए मूह में पानी भरे जब भी थोड़ी दिर आखों काम करें और फिर आखों को चीटा लगाए उस पानी को पुल्ला कर दें बिना पानी के मूह में पानी हुए यह आखों को दोएंगे तो आगे कमजोर हो जा है जिसके कारण से मन प्रसंद भी होगा आज स्वास्ति के प्रति तोड़ा सचे रहने का प्रयास कीजिए कुछ लापरवाई होने के योग दिखाई देते हैं इसे बिमारी की शिकार हो सकते हैं नौ अंक आपके लिए शुब है लाल और महरूर रंग आपके लिए शुब करक्षी से पर उन्धू बचने का प्रयास करना चाहिए अन्था परिशाणी modifier किसी के अपनी शान में बहुत सारा खर्चा करने के लिए गडिखाई-दिखावे का प्रयास करें तो फिर फ्रस जाएंगे इस बात से धान रखते हुए काम करने का प्रयास करें अनितात धनों वे होने के युग पंग सकते हैं शुब अंकन साथ है आपके लिए क्रीम और सफेज अंग आपके लिए शुब रहेगा और आज की दिन उड़त की दाल साबूरत की दान करने का प वास्त बर्दक है मघरशी पताजिली के अनुसार से दालचीनी का सेवन करने से पाचन तंत्र के विकार जो है वो दूर जाते हैं दाथ का ठीक हो जाता है सुर्दर ठीक करने में अद्बूत रूप से प्राप्त होता है चर्मरोग मानसिक समस्या त्यादी समस्यां को ठीक क करने के लिए यहां तक कि टीवी की रोग में अद्बूत रूप से लाप देती है एंटी ऑक्सिजन प्रॉपर्टीज बहुत अद्बूत रूप से प्राप्त होती है जो जब भी आप मसालों का प्रयोग करते हैं तो शुद्ध रूप से इसका इस्तवाल करने का प्रयास क अद्बूत रूप से लाप करती है और खास्ताव में भी जो लोग है इनकी घड़ जाती है शारीरी रूप प्रतियों चमतां को बढ़ाने के लिए यह अद्बूत रूप से लाप देगे तो कालदीजे धिरे इसका इसका इस्तिमाल करें दो चुटकी करीब चाय में दाल दालचीनी का सेवन अद्बूत रूप से लाप दायक है फॉलस्ट्रोल को ठीक करने के लिए दो चुटकी चाहिए दालचीनी का नित्यपती दूर में दालके सेवन करेंगे तो लाप राप दूद रूग में भी आपकी इमुनिटी को स्ट्रॉंग करने के लिए इसकी के हेल्दी टिप्स और आपके गणाओं की जोदिश की अनुसार से क्या कुछ होने के योग है आपको बताएंगे कल राखी है और साथ साथ सावन का अंतिम दिन है श्रावनी परव है बहुत कुछ है संस्कृत दिवस है और खास और गायत्री की जयंती भी है मां गायत्री क विदमहे है ग्रिवाय धीमहे तन्नो हन्सः प्रचो दयाद्